आपके लिए गांदी जी ट्रेलर हो सकते हैं, हमारे लिए गांदी जी जिन्दगी है आपके लिए लूंगी प्रलीज शआग उब फ्रद बारा इघाग उबार इख लुटे जतरों इप लो बोगई जिर भी अगनेज़ के लुटे अगनेजियर जो जेलो जिदिर आगनेजाग जिया जो इननेज़ प्रfahrण के लुटे इस गो एगनेज़ इस उन्यूटाे घा इस लुटे जुटे इस ये आप तो में जवाब नहीं दूंगा बेढ़ जाएए माननी अर्टेशन महुत है मैं राश्टपती जी के अभी भाशन पर धन्यवाद प्रस्ताव पर राश्टपती जी का आभार वेक्षे करने के लिए माननी राश्टपती जी ने न्यू इंडिया का वीजन अपने अभी भाशन में प्रस्तुत किया है 21 सदी के तीसरे दसक का माननी राश्टपती जी का ये वक्तविया इस दसक के लिए हम सब को दिशा देने वाला प्रेना देने वाला और देश के कोटी कोटी जनों में विश्वास पैदा करने वाला ये अभी भाशन है इस चर्चा में सदन के सभी अनुभवी मान्य सदस्यों ने बहुती अच्छे धंग से अपनी अपनी बाते प्रस्थूत की है अपने अपने विचार रखे है चर्चा को सम्रुद्ध करने का हर किसी ने अपने तरीके से प्रयास किया है सिमान अधिरंजन चोधरी जी प्रफिसर सोगतराई जी डाक्टर शुशी थरूर जी सिमान अवेसी जी दानी सली जी राम करपाल यादव जी पीपी चोधरी जी पिना की मिश्रा जी अठले शादव जी मिनाई जी रावूत कई नाम है मैं सब के नाम रहूगा तो समय साइब भौट जाएगा लेकिन मैं कहूँगा हर एक ने अपने अपने तरीके से अपने विचार पस्तूत किये हैं लेकिन एक स्वर ये उठा है कि सरकार को इन सारे कामों की इतनी जन्दी क्या है सब चीजे एक साथ क्यों कर रहे हैं ऐसा भाव भी लोगों के बातों में साता है तो मैं शुरुवात में सिमान सर्वेश्वर दयाल चक्षिनाजी की एक कवीता को उद्गुर्द करना चाहूँगा और वही शायद हमारे समस्कार भी है हमारी सरकार का स्वभाव भी है और उसी के कारण उसी प्रेणा के कारण हम लिख से हट करके पेज गती से आगे बढ़ने की दिशा में प्रयास कर रहे है सिमान सर्वेश्व द्याल जी ने अपनी तवीता में लिखा है लीक पर वो चले लीक पर बे चले जिन के चरण दुर्बल और हारे है जिन के चरण दुर्बल और हारे है हमें तो जो हमारी यात्रा से बने हमें तो जो हमारी यात्रा से बने ऐसे अनिर्मित पत ही प्यारे है माने अदिग जी और इसलिए लोगों ने सिरफ एक सरकार बदली है ऐसा नहीं है स्वरोकार भी बदलने की अपिछा की एक नई सोच के साथ काम करने की सदेश की इच्छा और अपिछा के कारण हमें यहां आ करके सेवा करने का अउसर मिला है लेकिन अगर हम उसी तरीके से चलते जिस तरीके से आप लोग चलते थे उसी रास्ते से चलते जिस रास्ते के आपको आदत हो गई थी तो शायद सत्तर साल के बाद भी इस देश में से आर्टिकल 3.17 नहीं है आपी के तौर तरीके से चलते तो मुस्लिम बहनों को तीन तराक की तलवार आज भी दराती रहे अगर आपी के रास्ते चलते तो नाबालिक से रेप के मामले में फांसी की सजा का कानून नहीं बनाएं अगर आपी के सोच के साथ चलते तो राम जन्र भूमी आज भी दिवादों में रहती अगर आपी की सोच होती अगर आपी की सोच होती तो करतार पूर साहब करिडोर कभी नहीं बन पाता अगर आपी के तरीके होते आपी का रास्ता होता तो भारत बंगला देश सीमा विवाद कभी नहीं सुनदेश मानिय अद्ध जी मानिय अद्ध जी को देखता हूँ सुनता हूँ तो मैं सबसे पहले किरन डिजु की जुको बदाई देता हूँ क्योंकि उन्हों ने जो फिट इंडिया मूमेंट चलाया है उस फिट इंडिया मूमेंट का प्रचार पसार अधिर्धी बहुत बढ़िया दंशे का वे वे बाशन भी करते हैं और बाशन के साथ जाज दीम भी करते हैं तो ये फिट इंडिया फिट इंडिया को बल देने के लिए उसका प्रचार पसार करने के लिए मैं मानिय सदस्टे का धन्यवाद करता है मानिय अधिय जिए कोई इस बात से तिंकार नहीं कर सकता है कि देश चुनोतियों से लोहा लेने के लिए हर पल कोशिश करता रहा है कभी कभी चुनोतियों के तरब न देखने की भी आदते देश ने देखी है चुनोतियों को चुनने का सामर्थ नहीं ऐसे लोगों को भी देखा है लेकिन आज दुनिया की भारत के पास से जो अपिछा है हम अगर चुनोतियों को चुनोती नहीं देए अगर हम हिम्बत नहीं दिखाते और अगर हम सब को साथ लेकर के आगे चलने का गती नहीं बढ़ाते तो शायद देश को अनेक समझ्याओं से लंबे अर्से तक जूज ना पड़ता अर इसलिए माने अदिख जी अगर कॉंग्रेस के रास्ते हम चलते तो पचास साल के बाद भी सत्रू संपत्ती कानून का इंतजार देश को करते रहना रहाए पैटी साल बाद भी नेक जनरेशन लड़ा को विमान का इंतजार देश को करते रहना अठाई साल के बाद भी बेनामी संपत्ती कानून लागून नहीं होगा बीच साल बाद भी चीफ अप डिफेंस स्टाप की निवट्टी नहीं होगा माने देख जी हमारी सरकार तेज गती की वज़े से है और हमारा मकसद है हम एक नई लकीर बना करके लिग से हट करके चलना चाहते है और इसलिए हम इस बात को भली भाती समझते है कि आजादी के सतर साल के बाद देश लंबा इंतजार करने के लिए तयार नहीं और नहीं होना चाहिए और इसलिए हमारी कोशिश है स्पीड भी बढ़े स्केल भी बढ़े डिटर्मिनेशन भी हो और डिसिस्टिवनेश भी हो सेंसिटिविटी भी हो और सॉलिशन भी होना चाहिए हमने किस तेज गती से काम किया है उस तेज गती से काम का परणाम है कि देश की जनता ने पांच साल में देखा और देखने के बाद उसी तेज गती से आगे बढ़ने के लिए थोड़ी अधिस ताकत से था हमें फिर से सेवा करने का मोका से अगर ये तेज गती न होती तो 37 करोड लोगों के बैंक एकाउंट चिसने कम समय में नहीं खुलते अगर गती तेज न होती तो 11 करोड लोगों के घरों में साउचाले का काम पुरा नहीं होती अगर तेज गती नहीं होती तो 13 करोड परिवारों में गैस का चुला नहीं पहुदे अगर गती तेज न होती तो 2 करोड घर नहीं नहीं बनते गरीबों के लिए अगर तेज गती नहीं होती तो लंबे अर्षे से अटके हुए दिल्ली की सत्रा सो से जादा अवेड कॉलोनिया चालिस लाग से अधिक लोगों की जिन्दगी जो अधर में लटकी हुई थी वो काम पुरा नहीं होता आज उन्हें उनका अपने घर का हग भी मिल गया है मैंने अधर जिए यहां पर नौर्थ इसकी भी चर्टा हुई है नौर्थ इसको कितने दर्षकों तक इंतिजार करना पड़ा हूँ वहां पर राजनितिक समीतर बदलने का सामर्थ हो इतनी स्थिकी नहीं है और इसलिए राजनितिक तराजू से जब निलने होते रहे तो हमेशा ही वो क्षेत्र उपक्षेत रहा है हमारे लिए नौर्ट इस्थ बोट के तराजू से तोलने वाला छेत्र नहीं है भारत की एक्ता और अखंडित्ता के साथ दूर दराज छेत्रों में बैठे विये भारत के नागरीकों के लिए और उनके सामर्थ हका भारत के विकाफ के लिए उपयोग तो उपयोग हो शक्ति उनकी काम आए देश को आगे बढ़ाने के काम आए इस स्थ्धा के साथ वहाँ के एक एक नागरी के प्रती अपार विश्वास के साथ आगे बढ़ने का हमारा प्रयास रहा है और इसी के कारण नौर्टीस में गत पांच वर्ष जो कभी उनको दिल्ली दूर लगती थी आज दिल्ली उनके दरवाजे पर जाकर के खड़ी हो गई नगातार मंत्री नौर्टीस में दौरा करते रहे रात रात महां रुकते रहे छोटे-छोटे इलाके में जाते रहे टीर टू, टीर थ्री, छोटे-टीर सामत पर जाये लोगों से समवाद किया मिरा विस्वास का बाता होटा किया और विकास के जो आवशुक्ता हैं होते ही जो 21 सदी से जूड़ी हुई है चाह बीजली की बात हो चाह रेल पहुंचाने की बात हो चाह हवाई एड़े बनाने की बात हो चाह मोबाई कनेक्टिविटी की बात हो इन सब चीजों को हमने करने का प्रयास किया और विस्वास कितना बड़ा परणाम देता है जो इस सरकार के कारकान में देखा जा रहा है यहाँ पर यह बोडो की चर्चाई और यह कहा गया यह कोई पहली बार हुआ है हमने भी कभी यह नहीं कहा कि पहली बार हुआ है हम तो यहीं कह रहे हैं प्रवग तो भौत हुए है और अभी भी प्रवग हो रहे हैं लेकिन लेकिन जो कुछ भी हुआ राजनिती तराजू से लेखा जोखा करके किया गया जो भी किया गया आधर अधूरे मन से किया गया जो भी किया गया एक प्रकार से खाना पूर्ती की गई और उसके कारण समझो ते कागज पे तो हो गए फोटू भी छब गई बहवाई भी हो गई गई बड़े गवरों के साथ आज भी उसकी चर्चा भी हो रही है लेकिन कागज पे किये गए यह समझोतों से कितने सालों के बाद भी बोड़ो समझ्या का समयधान नहीं चार हजार से जाना निर्दोष लोग मौत के खाट उपारे गई अनेग प्रकार की एक्स्टॉर्शन पतासो प्रकार की बिमारिया समाज जिवन को जो संकट में डाले ऐसी होती ही चली गई इस बाद जो समझोता हुआ है वो एक प्रकार से नौर्टिश के लिए भी और देश में आमस और हिंसा में विश्वात करने वालों के लिए एक संदेश देने वाली घटनाए है ये ठीक है कि हमारी जरा वो इकोसिस्टिम नहीं है तकि हमारी बात बार बार उजागर हो फैले लेकिन हम महनत करेंगे कोशिश करेंगे लेकिन इस बार के समझोते की विश्वात है सभी हत्यारी ग्रूप एक साथाए है सारे हत्यार और सारे अंडरगाउन लोग सरंडर किये है और दूसरा उस समझोते के अग्रिमेंट में लिखा है कि इसके बाद बोडो समस्या से जुड़ी हुई कोई भी मांग बाकी नहीं रही है नौर्थ इस में हम सब से सूरत तो पहले उपता है लेकिन सुबह नहीं आती थी सूरत तो आजाता था अंदेरा नहीं चटता था आज मैं कह सकता हूँ नई सुबह भी आई है नया सवेरा भी आया है नया उजाला भी आया है और वो प्रकाश वो प्रकाश जब आप अपने चश्में बढलोगे तब दिखाई देए मैं आपसा बहुत आवारी हूँ ताकि बोलने के लिए बीच्चित में मुझे आप विरान दे रहे हैं कल यहाँ स्वामी विवेका ने जी के कंदों से बंदूं के फोड़ी गए आपने उसको रेकॉर्ड पर से निकाल दिया है इसलिए मैं उलेक तो नहीं करूंगा लेकिन मुझे एक पुरानी एक छोटी सी कठा याद आती है एक बार कुछ लोग रेल में सफर कर रहे थे और जब रेल में सफर कर रहे थे तो रेल जैसे घदी पकरती थी पट्री में से आवाज आती हैं हम सब जानते हैं सब का लुग है तो वहाँ बैठे हुए एक संत महात्मा थे उन्होंने का देखो पट्री में से कैसी आवाज आ रही है इन निर्जीव पट्री भी हमें कह रही है प्रभू करदे बेरापार बोले देखो यही आवाज आ रहे सुनो प्रभू करदे बेरापार तो दूसरे संत ने कहा नहीं यार मैंने सुना मुझे तो सुनाई दे रहा है प्रभू तेरी लीला अप्रभू तेरी लीला अप्रभू तेरी लीला अप्रभू तो वहाँ एक मौलवी जी बैचे थे उन्हों कहा रे भाई मुझे तो सुनाई दे रहा है दूसरा इन संतों ने कहा हुए आपको क्या सुनाई दे रहा है तोन्हों कहा मुझे सुनाई दे रहा है ये अल्ला तेरी रहमत है ये अल्ला तेरी रहमत है तो वहाँ एक पहलवान बैठे थे उन्होंने कहा मुझे भी सुनाई दे रहा है तो पहनवान ने कहा मुझे सुनाई दे रहा है खारबडी करकसर कल जो विवे कमेंजी के नाम से कहा गया जैसी मन की रचना होती है वैसा ही सुनाता है आपको ये देखने के लिए इतना दूर नजर करने की जरूरती नहीं थी बहुत कुछ पास में है आपके लोगों कहिए कि ठामी जी से आपका रखने करें शेही मैं कहता कि और पुबिट है अब नहीं कहता है इस देखने में जिबत हो रहे अब लोगों कहिए कि ठामी जी को अपमान डा करें माने बांद मेंकि बांद में अपमाने बांद में अपमाने करें यह सुरेजी क्यों हस रहेगी कोई राज है भई सुरेजी कभी आपका भी मुखा आएगा इतना जल्डी मात मानिय अद्गी यहां किसानों की विश्वे में भी बात्चित हुई है बहुत से महत्वपूर काम और बहुत से नए तरीके से नए सोच के साथ पिछली दिनों किया गया है और मानिय राश्पती जी ने अपने अभी भाशन में उसका जिक्र भी किया है लेकिन जिस प्रकारत यहां चलता करने का प्रयास हुआ है मैं नहीं जानता हुआ अज्ञान बस है कि जान बुच करते है क्योंकि कुछ चीज़ा ऐसी है अगर जानकारिया हो दी तो शायद हम ऐसा न करते हैं हम जानते हैं कि डेड़ गुना MSP करने वाला भी शाय है कितने लंबे समय से अठका हुआ था हमारे समय का नहीं था पहले से का लेकिन ये किसानों के परती हमारी जिम्मेवारी थी कि उस काम को भी हमने पुरा कर दिया बहराम है सींचाई योजना है 80-90 परसंद धन खर्चा करके 20-27 से पड़ी हुई थी कोई पूछने वाला नहीं था फोटो निकलवाजी बदकाम हो गया हमको करीब 99 ऐसी योजनाओं को हाथ लगाना पड़ा एक लास करोड रुपे से ज़़ा खर्च करके अब किसानों को उसका खायदा होना शुद olan प्रदान मंतरी फसल बिमा योजना इस प्रदान मंतरी फसल बिमा योजना के तहई इस ववस्ता से किसानों में एक विस्वास पड़ा हुआ है किसानों की तरफ से करीब 13,000 करोड रुपे प्रेमिम आया लेकिन प्राकुर्तिक आपदा के कारण जो नुक्षान हुआ उसके तहट करीब 56,000 करोड रुपी है किसानों को बीमा योजना से प्राखे है किसान की आय भरे यह हमारी प्राक्षिक्ता है इंपुट कॉस्ट कम हो यह हमारी प्राक्षिक्ता है और पहले MSP के नाम पे क्या होता था हमारे देश में पहले साथ लाग टन दार और तिरहन के खरीद हुई हमारे कारेकाल में सो लाग टन साथ और सो का फर्ट तो समझाएगा इनाम योजना आज डिजिटल वर्ल है हमारा किसान भी मोबाइल फोन से दुनिया के दान बेख रहा है समझ रहा है इनाम योजना के नाते किसान अपना बाजार में माल बेज सके है उस योजना को लिगा हमने और मुझे खुशी है कि गाउं का किसान इस विवस्ता से करीब पौने दो करोड किसान अब तक उससे जूर चुके है और करीब परीब एक लाख करोड रुपय का कारोबार किसानों ने अपनी पैदा वरका इस इनाम योजना से किया टेक्रालोजी का उप्योग किया है हमने किसान क्रेटिक कार का विस्तार हो उसके साथ साथ एनाइड अक्टिविटीज चाए पशु पालन हो मचली पालन हो मुर्गी पालन हो सौर उर्जा की तरफ जाने का प्रयास हो सोलार पम की बास हो ऐसे नए अनेक चीज़े जोड़ी है जिसके कारण आज उसकी आर्थिक स्थिती में भी एक बहुत बड़ाव आया है 2014 में हमारे आने से पहले क्रिशी मंत्रालाय का बजेट 27,000 करोड रुपी था अब ये बढ़कर के पांच गुना 27,000 करोड था बढ़कर के पांच गुना और लगभग डेड़ लाख करोड हमने पहुंचा जा पीएम किसान सम्वान योजना किसानों के खाते में सीधे पैसे जाते हैं अब तक करीब 45,000 करोड रुपी किसानों के खाते में ट्रांसफर हो चुके हैं कोई बिच्वालिया ने कोई फाइलों की जंजट नहीं एक प्लिक दबाया पैसे पहुंच गए लेकिन मैं जरूर यहां माननिय सदस्यों से आग्रह करूँगा कि राजनीती करते रहिए करनी भी चाहिए क्योंकि मैं जानता हूँ आपकी तकलिफ लेकिन क्या हम राजनीती करने के लिए किसानों के हीतों के साथ खिलबार करेंगे मैं उन माननिय सदस्यों से विश्य साग्रह करूँगा कि अपने राजनीती में देखे जो किसानों के नाम पर बढ़कर कर बोड़ रहें मुझरा जादा देखे कि क्या उनके राजन के किसानों को पी-एम किसान सम्मान निधी मिले उसके लिए वो सरकारे किसानों की सुची क्यों नहीं दे रहें इस योजना के साथ क्यों नहीं जूट रहें नुकसान किसका हुआ किसका नुकसान हुआ उस राज्य के किसानों का हुआ मैं चाहूंगा यहां कोई मान्य सदस ऐसा नहीं होगा कि जो दबी जबान में है खुल करके शायद नहीं बोल पुआ है क्योंकि कहीं जगा पे बहुत कुछ होता है लेकिन उनको पता होगा उसी प्रकार से मैं मान्य सदस्व के कहूंगा जिन्होंने किसानों के लिए बहुत कुछ कहा है उन राज्यों में जड़ा देखिए आप कि जहां किसानों को वादे करकर के बहुत बड़ी बड़ी बाते करकर के बोट बटोर लिए शफ़द ले लिए सत्ता सिहां संपा लिया लेकिन किसानों के बादे पूरे नहीं किये गए कम से कम यहां बैटे हुए मानिय सदत के उन राज्यों के भी प्रतिनिती होंगे तो वो जरूर उन राज्यों को कहे कि किसानों को उनका हक देने में कोता ही न बरते मानिया अद्धर जी जब all party meeting हुई थी तब मैंने विस्तार से सब के सामने एक प्रार्षना भी की थी और अपने विचार भी रखे थी उसके बाद सदन के प्रार्ण मैं जब मिडिया के लोगों से मैं बात कर रहा था तब भी मैंने कहा था कि ये सत्र हम पूरी तरह अर्थ आर्थिक विषे देश की आर्थिक परिस्तितीन सारे विशेओं को इस सत्रम समर्पित करे हमारे पांच जितनी भी चेतना है जितना भी सामर्त है जितने भी बुद्धि प्रतिवा है सत्र निचोड इस सत्र में दोनों सदनों में हम लेकर के आए क्योंकि जो देश दुनिया की आज जो आर्फिक सिती है उसका लाग उठाने के लिए भारत कौन से कदम उठाए कौन से दिशा को अपनाए जिससे लाग हो मैं चाहूंगा कि ये सत्र अभी भी समय है ब्रेक के बाद भी जब मिलेंगे तब भी पूरी शक्ति मैं सभी सब दोस्वे का अगर करता हूँ हम आर्फिक विश्वों पर गहराई से बोले गापकता से बोले और अच्छे नए सुझाओं के साथ बोले ताकि देश विश्व के अंदर जो अफसर पाता हुए उसका फायदा उठाने के लिए पूरी ताकत से आगे भए मैं निमंत्रे करता हूँ सब को और मैं मानता हूँ कि आर्फिक विश्वों के इस महत्वपुन विश्व परबाद चेथ हम सब का सामुहिक दाइक पो है वो और वो भी ये बत सही है कि जब हमारे मानिय सदश्य ये कहते है कि ये क्यों नहीं हुआ ये कब होगा ये कैसे होगा कब तक करेंगे ये जब सुनता हूँ कुछ लोगों को लगता हूँ कि आप आलोचना करते है मैं नहीं मानता हूँ आप आलोसला करते हैं मुझे खुशी है का आप मुझे समझ पाए है क्योंकि आपको विश्वास है करेगा तो ही करेगा और इसलिए मैं आपके इन बातों को आलोसला नहीं मानता मारदरशक मानता हूँ पेरिना मानता और इसलिए मैं इन सारी बातों का स्वाधत करता हूँ और स्विकार करने का प्रहाज भी करता हूँ और इसलिए इस प्रकार की जीतरी बाते बताई गई है इसके लिए तो मैं विशेश रुख से धन्यवाद करता हूँ क्योंकि क्यों नहीं हुआ, कब होगा, कैसे होगा, यह अच्छी बाते हैं, पेश के लिए हम सोचते हैं लेकिन पुरानी बातों के बिना, आज की बात को समझता है, थोड़ा कठीन होता है अब हम जानते हैं, पहले क्या कालखन था, करप्शन आए दिन चर्चा होती थी, हर अकबार के हिटल लाइन, सदन में भी करप्शन पर ही लड़ाई चलती थी, सब दूर यही बोला जाब भगाए, अन्प्रोफेशनल बैंकिंग, कौन भूल सकता है, कमजोर इंफासेटर पॉ इन सारी सिक्यों में से, बहार निकलने के लिए, हमने समस्याओं के समासां खोजने के लिए, लाउंग तम गोल के साथ एक निश्चित दीशा पकर करके, निश्चित लक्ष पकर करके, उसको पूरा करने का हमने लगातार प्यास किया है, और मुझे भी स्वास हैं, उसी का पर नाम है कि आज एकोनोमी में फिस्कल डिफिसिट बनी रही है, महंगाई नियंत्रित रही है और मेक्रो एकोनोमी स्टेबिलिटी भी बनी रही है मैं आपका आभारी हो, क्योंकि आपने मेरे प्रते विश्वाव जताया है, ये भी काम हम ही करेंगे हाँ, एक काम ने करेंगे, एक काम न करेंगे, एक काम न करेंगे, न होने देंगे, वो है आपकी बेरोजगार नहीं हटने देंगे जी एस्टी का बहुत बड़ा महत्वपूर नेने हो, कॉर्परेट टैस्ट कम करने की बात हो, आई बी से लाने की बात हो, FDI रिजिम को लिबरलाइज करने की बात हो, बैंकों में रिकैपिटलाइज़िशन करने की बात हो, जो भी समय समय पर आवस्टा रही है, और जो भी एक दिर्ग काले मजबूती के लिए ज़रूत है, सारे कदम हमारी सरकार उठा रही है, उठाए हैं, और उसके लाब भी आना शुरू हुए है, और वो डिफॉर्म्स जिसकी चर्था हमेशा हुई है, आपके यहां भी जो पंडिक लोग थे, वो यहीं कहते रहते थे, लेकिन कर नहीं पाते थे, और तसास्री भी जिन बातों की बाते करते थे, आज एक के बाद एक उसको लागू करने का काम हमारी सरकार कर गए, इन्वेस्टर्स का भरोसा बढ़े हैं, आर्थे बावस्ता को मजबूती मिले, उसको लेकर के भी हमने कई महत्वपूर्ण नेरे की हैं, 2019, जनवरी से 2020 के बीच, छे बाद GST रिवन्यू एक लाग करोड से जादा रहा है, अगर मैं FDI की बात करूँ, तो 2018 अप्रिल में, अप्रिल से सितंबर, FDI 22 बिलियन डालर था, आज उसी अवधी में, ये FDI 26 बिलियन डालर पार कर गया है, एस बात का सबूत है कि विदेशि निवेश्वों का भारत के प्रति विश्वास बड़ा है, भारत की अर्त ब्रबस्ता पर विश्वास बड़ा है, और भारत में आर्थिक शेत्र में अपार अउफर है, ये conviction बना है, तब जाकर के लोग आते हैं और गलत अफ़ाएं फैलाने के माउजित भी लोग उनसे बार निकल कर के आ रहे हैं ये भी बहुत बड़ी बात है हमारा वीजन हमारा वीजन ग्रेटर इन्वेस्टमेंट बेटर इंफरसेक्शर इंक्रीज वैल्य एडिशन और जौदा से ज़्यादा जौब क्रियेशन पर है देखिए मैं किसानों से बहुत कुछ सेखता हूँ किसान जो होता है न वो बड़ी गर्मी में खेट जोत करके तयार रखता है बीज बोता नहीं उस समय सही समय पर बीज बोता है तो अभी जो पिछले दस में से चल रहा है न वो मेरा खेट जोतने का काम चाहिए अब बराबर आपके दिमाग में जगा हो गई है अब मैं एक एक करके बीज डालूँगा मानिय जगी मुद्रा योजना स्टार्ट अफ इंडिया, स्टेंड अफ इंडिया इन योजनाओने देश में स्वारोजगार को बहुत बड़ी ताकत दी इतना ही नहीं इस देश में इस देश में करोडो करोडो लोग जो पहली बार मुद्रा योजना लेकर के खुद तो रोजी रोटी कमाने लगे लेकिन किसी और को भी एक को दो को तीम को रोजगार देने में स्वारोजगार इतना ही नहीं पहली बार बैंकों से जिनको धन मिला है मुद्रा योजना गया उसमें सब्तर प्रतिशद हमारी माताएं बहने जो पहले इकोनोमी अक्टिविटी के खेतर में नहीं थी वो आज कहीं न कहीं इकोनोमी को बढ़ाने में योगदान दे रही है 28,000 से ज़ादा स्टार्ट अप रखोगनाई हुए हैं और वे आज खुशी की बात है तीर टू टीर फ्री सिटी में हैं आजि हमारे देश का युवाँ नई संकल्पों के साहत आगे बढ़ रहा है मुद्रा विज्रा के तहट 22 करोड से ज़ादा रण सित्रत हुए है और करोडों युवाओं ने खुदने तो रोजगार नहीं खुदने रोजगार को पाया है फॉर्माल साक्तर में अजर अन्य जी मैं ऐसा करता हूँ ऐसा करता हूँ आप एक समय ताइप कीजिए आपको जितना कहना है मैं दुबारा बैठोंगा क्योंकि ये सब लोग पीछे हस रहे हैं और आपकी प्रतिश्चा को जड़का लगए अच्छा नहीं फटर साल की देशी राज़ी की ऐसी रही है कि कोई कोई कांग्रेशी से सफिजन नहीं हो सकता है ता हो ही नहीं सकता वर्ल बैंक में वर्ल बैंक के डेटाओन एंटर्परनर्स उसमें भारत का दुनिया के अंदर तीसरा स्थान है सितंबर दोहजार सत्रा से नमंबर दोहजार उनीश के बीच इपी एफो पर्ल डाटा में एक करोड उन्चारिस लाग नए सब्सक्राइबर आए ये बिना रोजजार को कोई पैसे जमानी करता है मैंने कॉंग्रेस के एक नेता का कल गोशना पत्र सुना उन्होंने गोशना की है कि छे महने में बोदी को डंडे मारेंगे और ये बिना पत्र सही है कि ये काम जड़ा कठीन है तो तयारी के लिए छे मेने तो लगते ही है तो छे मेने का समय तो अच्छा है लेकिन मैं भी छे मेने में ताई किया हूँ कि रोज सुर्यनमस्कार के संख्या बढ़ा दूँगा ताकि अब तक करीब 20 साव से जिस प्रकार की गंदी गालिया सुन रहा हूँ और अपने आपको गाली प्रूप बना दिया है छे महने ऐसे सुर्यनमस्कार करूँगा कि मेरी पीट को भी हर डंडे जिलने की ताकरवाला बढ़ा दूँगा तो मैं आभारी हो कि पहले से एनाउंस कर दिया गया है तो मुझे ये छे महिना आप एक्सेसाइट बढ़ाने का टाइब दिलेगा मानिया जगी मानिया जगी मानिया जगी मैं 30-40 मिनिट से भोल रहा था लेकिन करंट पहुंचे पहुते इतनी देर लगी बहुत सिट जुप्लाइट का इसाई होता है मानिया जगी इंडिस्ट्री 4.0 और डिजिटल इकानामी ये करोडो नई जॉब्स के लिए अफसर लेकर का आती है स्कील डेवलप्मेंट नई स्कील बोर्स फोर्स तैयार करना लेवर रिफॉर्म सौंसत के अंदर अल्डेडी एक प्रस्ताव तो आगे बढ़ा है और भी कुछ प्रस्ताव है मुझे विश्वास है कि ये सदन उसको भी बल देगा ताकि देश में रोजगार के अफसरों में कोई रुकावट ना आए हम पिछली सजी की सोच के साथ आगे नहीं बढ़ सकते हैं हमने बदली हुई वैश्शिक परिस्तिती में नई सोच के साथ इन सारे बडलाओं के लिए आगे आना होगा और मैं इस सदन के सभी मान्याद सदस्यों से प्राष्णा करता हूँ कि लेबर रिफॉर्म के जो काम और सब लेबर उनियन के साथ मिलकर के ताय हुआ है उसको जितना जिन भी आगे बढ़ाएंगे रोजगार के नई अफसरों के लिए सुविदा बढ़ेगी और मैं विश्वास करता हूँ फाइव क्रिलियन डॉलर एकोनम इज अफ दिंग बिजनेश इज अफ लिविंग यह ऐसे नहीं हो रहा है अगिस्तार में के है अगिस्तार में के है आपके सब आज लखर है वो पिज़ा जाएंगे अगिस्तार वह थाज़ा लेगी आज अगिस्तार जाएंगे माने अज़ज़ जी माने अज़ज़ जी इवास हही है कि हमने आने वाले दिनों में 11 करोड का infrastructure का mission लेकर के आगे चलगा है लेकिन पीछले कारकाल में भी आपने देखा होगा कि देश की economy को तासर देने के लिए मजबूती देने के लिए infrastructure का बहुत बड़ा महत्वा कुपा है और जितना बल जादा infrastructure की गतिविधियों को देते हैं इक अपने को भी ड्राइव करता है रोजगार को भी देता है नहीं ने उद्योकों को भी अफसर देता है और इसलिए हमने infrastructure के पूरे काम में एक नहीं गतिला है लेकिन पहले बरना पहले infrastructure का मतलब यही होता था कि cement concrete के जंगलों की बात पहले infrastructure का मतलब होता था टेंडर की प्रक्रियाए पहले infrastructure का मतलब होता था भी चोलिये यही infrastructure की बात आती दी तो लोगों को यहीं रखना था कि कुछ बू आती सी आज हमने transparency के साथ 21 सदी आदूनिक भारत बनाने के लिए जिस infrastructure की कलपोना कर सकते हैं उस पर बल दिया है और हमारे भूमिर हमारे लिए infrastructure यह सिरफ सिरफ एक cement concrete का खेल नहीं है मैं मानता हूँ infrastructure एक भविश लेकर के आता है करगिल से कन्याकमारी और कच्छ से कोहिमा इसको अगर जोडने का काम करने की ताकत होती तो infrastructure में होती है aspirations और achievements को जोडने का काम infrastructure करता है लोगों और उनके सपनाओं को उड़ाओं देने की ताकत अगर कहीं में है तो infrastructure में होती है लोगों की creativity को consumers के साथ जोडने का काम infrastructure के कारण ही संबभ होगता है एक बच्चे को स्कूल से जोडने का काम छोटा ही क्योंना वो infrastructure करता है एक किसान को बजार से जोडने का काम infrastructure करता है एक व्यवसाई को उसके consumer के साथ जोडने का काम भी infrastructure करता है पदूशन को नियक्तित करके स्वस्त जीवन से जोडने का काम भी इन्फासेक्चर करता है लोगों को लोगों से जोडने का काम भी इन्फासेक्चर करता है एक गरीब प्रैंग्डेन मां को भी अस्पता से जोडने का काम इन्फासेक्चर करता है और इसलिए इरिगेशन से लेकर के इंडस्ट्री तक सोचल इंफा सेक्टर से ले करके रूरल इंफा सेक्टर तक रोड से ले करके पोर्थ तक और एर्वेश ले करके बॉर्टर बझ तक हमने अनेख ऐसे इनिस्टिव लिये है गत पांट वर्सका देजने देखा है और लोगों ने जब देखा है तभी तो यहां पिठाया आएजी यही तो इंफा सेक्टर है जो यहां पहुचाता है यूपी की जन्ता ने बता दिया इजे माने देखी मैं कुदाहन देना चाहता हूँ कि हमारे हों इंफास्टर के खच्चर में कैसे काम होता यह सिर्शंग हमारा दिल्ली का इविचा ले दिगी है यह दिल्ली में दिल्ली में काफिक, एंवार्मेंट और हज़ारों ट्रॉक दिल्ली के बीच से बुझर रही थी 2009 में UPA सरकार का संक्रप था 2009 तक ये दिल्ली के सराउंडिंग जो peripheral express way है इसको 2009 तक पुरा करने का UPA सरकार का संक्रप था 2014 में हम आए तब तक काज़ पे ही वो लकीरे बनकर के पढ़ाख भुआ था और 2014 के बाद Mission Mode में हमने काम लिया और आज peripheral express way का काम हो गया 40,000 से जादा ट्रकें जो आज दिल्ली में नहीं आती सीधी बाहर जाती है और दिल्ली को प्रदूशन से बचाने में एक एहम कदम ये भी है लेकिन infrastructure का महत्त क्या होता है 2009 तक पुरा करने का सपना 2014 तक कागज के लकीर मन करके पड़ा रहा हो ये अंतर है उसको समझने के लिए फुरा ताइम लगेगा मने दगी कुछ और विश्यों को मैं जरा असपर्स करना चाहता हूँ सशी ठरूर जी नेन दाती होगी लेकिन फिर भी क्योंकि कुछ लोगों ने जरा बार बार यहाँ पर समझान बचाने की बाते की है और मैं भी मानता हूँ कि समझान बचाने की बात कॉंग्रेस ने दिन में सो बार बोलनी चाहिए कॉंग्रेस के लिए मंतर होना चाहिए समिधान बचाओ, समिधान बचाओ, कोई जरूरी है क्योंकि समिधान के साथ कब क्या हुआ अगर समिधान का माहत्मे समझते तो समिधान के साथ यह नहुआ होता और इसे ही जितनी बार आप समिधान बोलोगे हो सकता है कुछ चीजें आपको अपनी गल्टियों का एसास करवा देगी आपके इरादों का एसास करवा देगी और आपको सच में सम्विधान इस देश के अंदर महामूल है इसका ताकत का अनुभाव कराएगी मानिय अद्जी, यही लोग है एमर्जम्सी में समिधान बचाने के काम में आपको याद नहीं आया था अपात काम यही लोग है जो समिधान बचाने के लिए उनको बार बार बोलने की जरूत है क्योंकि न्याइक पालिका से न्याइक समिश्चा का अधिकार चिनने का पाप जिनों ने किया है इनको तो समिधान बार बार बोलना ही पड़ेगा जिन लोगों ने लोगों से जीने का कानून चिनने की बात कही थी उन लोगों को बार बार समिधान बोलना ही पड़ेगा पढ़ना भी पड़ेगा जो लोग सबसे जादा बार समिधान के अंदर बदलाव करने के प्रस्ताव को इलाया है उन लोगों को समिधान बचाने के बात बोले बिना कोई चाला नहीं है दर्जन और बार राज्य सरकारों को बर्कास कर दिया है लोगों की चुनी हुई सरकारों को बर्खास कर दिया है उनके लिए सम्मिधान बचाना ये बोल बोल करके इन समस्कारों को जीने की आवशकता है केमिनेट ने एक प्रस्ताव पारिट किया है लोग संत्रों सम्मिधान से बनी हुई केमिनेट उसने एक प्रस्ताव फारिश किया हो उस प्रस्ताव को प्रेस कांफरंस में फार देना उन लोगों के लिए उन लोगों के लिए सम्विधान बचाने की सिच्छा लेना बहुत जरूरी है और इसलिए उन लोगों को बार बार सम्विधान बचाओ यह मंत्र बोलना बहुत जलूरी है पी-ए-म पी-ए-म और पी-ए-मो पी-ए-म और पी-ए-मो के उपर नेशनल एड़वाजरी काउंसील रिमोट कंट्रोल से सरकार चलाने का तरीका करने वालों को संभीधान का महत्मे संभीधान का महत्मे समझना बहुत जरूरी है संभीधान मानियत्यकी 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 संभीधान की वकालत के नाम पर दिल्ली और देश में क्या क्या हो रहा है वो देश बली भांती देख रहा है समझ भीधान के रहा है और देश की चुपके दी कभी ने कभी तो रंगल आए सभीधान के रटीट सिदा सिदा एक महत्वण आंगल है देश की सरभीधान की अदालत बार बार कहें चांदोलन ऐसे न हो जो सामान ने मानिय को तकलीप दे अंदोलन ऐसे न हो जो हिंसा का राश से चल पड़े यह बार बार आप बार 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 सुप्रिम कौट के कहने के बाद भी अधिर जी अधिर जी देखे आपने इतनी महनत की है आपका सियार अब ठीक हो गया है चिसा मतलए नहीं आपका सियार हो गया आपका सियार ठीक हो गया आप ता CRT हो गया है समयदान बचाने की बातों वालो करना है लेकिन यही बामपंथी लोग, यही कॉंग्रेस के लोग, यही बूर्ड में की राजिश्टी करने बाले लोग वहाँ जा जा करके उक्सा रहे हैं भरता हो बाते कर रहे हैं मानिया जगी एक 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 शायर ने मानिया जगी एक शायर ने कहा था और शायर जीश्टी को बड़ी सटीक तरीके से खूब परदा है खूब परदा है कि चिल्मन से लगे बैठे हैं खूब परदा है कि चिल्मन से लगे बैठे हैं साथ छुपते भी नहीं, सामने आते भी नहीं, पब्लिक सब जानती हैं, सब समझती हैं, जिस तरह के बयान दिये गए, सदन में उसका ज़िक्रा सही नहीं है, माने दिगी, पिछले दिनों जो भाषाय बोने गई, जिस प्रकार के वक्ते पे जिये गए हैं, वो इसका जिक्रा और सदन के बड़े बड़े नेता भी वहाँ पहुंच जाते हैं, इसका बहुत बड़ा अप्सोस है, कांग्रेस के समय में, कांग्रेस के समय में, दादा, दादा, पस्चिम मंगाल के पीडित लोग यहाँ बैठे हैं, अगर वे, वहाँ क्या चल रहा है, इसका चक्चा चिता खोल देंगे न, तो दादा आपको तकलीब होगी, दादा आपको तकलीब होगी, निर्दोस लोगों को किस प्रकार से मौत के घात उताज गिया जाता है, वो बनी बात ही जानते हैं, लोग, मानियत तक्जी, कौंगरे के समय में, सम्विधान की क्या सिती थी, लोगों के इधिकार की सिती क्या थी, ये, मैं ज़रा इनको पूछना चाहता हूँ, अगर सम्विधान इतना महत्वपूर्ण है, जो हम मानते हैं, अगर आप मानते होते, तो जम्मु कश्मीर में, हिंदुस्तान का सम्विधान लागू करने में, आपको किसने रोखा था, इसी सम्विधान के दिये थिकारों से, जम्मू कश्मीर के मेरे भाई और बहनों को बन्चीत रखने का पाप किस ने किया था और ससी जी आप तो जम्मू कश्मीर के दामाद रहे अरे उन बेजियों की चिंटा करते आप सम्मिदान की बात करते हो और इसलिए मानिय जग जी एक सांसर ने कहा एक मानिय सांसर ने कहा कि जम्मू कश्मीर ने अपनी आइडेंटिटी खोई है कीसे ने कहा कीसी की नजर में तो जम्मू कश्मीर मतलब गमी नहीं था मानिय जग जी कश्मीर में जिनको जरब जमीन दिखती है न उनको इस देश का कुछ अंदाज है न और वो उनकी बाउधिक दारी दरता का परीचे करवाता है कश्मीर ये भारत का मुकुट बनी है मानिय जग जी कश्मीर की आइडेंटिटी बंबंदू को नलगावास बना दी गई थी 19 जनवरी 1990 जो लोग आइडेंटिटी की बात करते हैं 19 जनवरी 1990 वो काली राख उसी दिन कुछ लोगों ने कश्मीर की आइडेंटिटी को दफना दिया था कश्मीर की आइडेंटिटी सुभी परंपरा है कश्मीर की आइडेंटिटी सर्वपंत संभाव की है कश्मीर के प्रतिनिती मान लालदेड नंदरुशी सयद बुलबुलशा मीर सयद अली हमदानी ये कश्मीर की आइडेंटिटी है मान देख जी कुछ लोग कहते हैं कुछ लोग कहते हैं कुछ लोग कहते हैं आर्टिकल 370 हताने के बाद आग लग जाएगी कैसे भविश्य बेटता है आग लग जाएगी 370 अटाने के बाद और आज जो लोग बोलते हैं मैं उनको कहना चाहता हूँ कुछ लोग कहते हैं कुछ लेता जेल में हैं जिकना है फनाना है बगरे बगरे जरा मैं इस सदन ये सम्विधान की रक्षा करने वाला सदन है ये सम्विधान को समर्पी सदन है ये सम्विधान का गवरो करने वाला सदन है ये सम्विधान के प्रती दाई को निभाने वारे सदस्यों से बना हुआ सदना है तब जाकर के मैं मैं सभी मान्या सदस्यों के आत्मा को छूने की आज कोशिश करना चाहतू अगर है तो मान्या देगी मान्या देगी मान्या देगी महबूबाम मुप्ती जी ने पांच अगस को क्या कहा था महबूबाम मुप्ती जी ने कहा था और सम्विधान को समर्पिछ लोग जरा ध्यान से सुने महबूबाम मुप्ती जी ने कहा था भारत ने ये सब्स बड़े गंबीर है उन्होंने कहा था भारत ने कश्मी के साथ दोखा किया है हमने जिस देश के साथ रहने का फैसला किया था उसने हमें दोखा दिया है ऐसा लगता है कि हमने 1947 में गलत चुनाव कर लिया था क्या ये समिधान को मानने वाले लोग इस प्रकार की भासा को सिकार कर सकते हैं क्या उनकी वकालत करते हो उनका अमुमोदर करते हो उसी प्रकार से सिमान उमर अब्दुलाजी ने कहा था उन्होंने कहा था आर्टिकल 370 को हटाना आर्टिकल 370 को हटाना अमुम्मा अब्दुलाजी ने कहा था कि आर्टिकल 370 पो हटाना ऐसा भुकम पलाएगा कि कश्मीर भारत से अलग हो जाएगा मानिय अज़ जी हारुक अब्दुलाजी ने कहा था हारुक अब्दुलाजी ने कहा था तीन सो सब्तर का हटाया जाना कश्मीर के लोगों की आजादी का मार्ग प्रसस्त करेगा अगर तीन सो सब्तर हटाई गई तो भारत का जन्डा फैराने वाला कश्मीर में कोई नहीं बचेगा क्या इस बासा से इस भावना से क्या हिंदुस्तान के समिधान को समर्पित कोई भी रखती इसको स्विकार कर सकता है क्या इसे सहमत हो सकता है मैं ये बात उनके लिए कह रहा हूँ जिनकी आत्मा है मान्याद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् हमने भरोसा किया हमने कश्मीर की अमाम पे भरोसा किया और आर्टिकल तिनसो सब्तर को हटाया और आज तेज दिकती से विकास भी कर रहे हैं और इस देश के किसी भी खेतर के हालाथ विगानने की मंजूरी नहीं दी जा सकती चाहे वो कश्मीर हो, चाहे नौर्टिक हो, चाहे केरल हो कोई भी इजाज़त नहीं दी जा सकती हमारे मंत्री भी पिछले दिनों लगातार जमू कश्मीर का दोरा कर रहे हैं जन्ता के साथ समवाद कर रहे हैं जन्ता के साथ समवाद करके वहां कि इस समस्यों का समयधान करने के लिए हम प्रयास कर रहे है मानिय देगी मैं आज इस सदन से जमू कश्मीर के उजवल भविश के लिए जमू कश्मीर के वितास के लिए जमू कश्मीर के लोगों के आशा अप्रेक्षाओं को पूर्ण करने के लिए हम प्रतिबद्ध हैं हम सम्मिधान को समर्पित लोग सब के सब समर्पित प्रतिबद्ध है लेकिन साथ साथ मैं लगजाद के विशे में भी कहना चाऊँगा मानिय अद्धगी हमारे देश में सिक्की में एक ऐसा प्रदेश है जिसने अपने आपको एक और्गिनिक स्टेट के रूप में उसने अपनी पहचान बनाई और एक प्रकार से देश के कई राज्यों को सिक्कीम जैसे छोटे राज्य ने प्रेना दी है सिक्कीम के किसान सिक्कीम के नागिजिए इसके लिए भी देश दिका भी लदा मैं मांता हूँ लदाक के मन मेरे मन में बहुत कित्र साप है और इसलिए हम चाहते हैं कि लदा जिस परकारते हमारे पडोस में बुतान की भुरी भुरी प्रसंसा होती है एनवार्मेंट को ले के कार्बन न्यूट्रल कन्ट्री के रुप में दुनिया में उसकी पहचान बनी है हम देशवासी संकल्प करते हैं और हम संकल्प करना चाहिए कि हम लदाग को भी एक कारवन नूट्रल की काई के रुप में डेवलप करेंगे देश के लिए एक पहचान बनाएंगे और उसका लाफ उसका लाफ आने वाली पीडियों को एक मोडेल के रुप में मिलेगा ऐसा मुझे पुराभी स्वास है और मैं जब लदाग जाओंगा इसको उनके समत रहे करके मैं इसकी एक डिजाइन मनाने की दिशा में आगे बढ़ रहा हूँ मानिया जग जी यहाँ पर जो कानून इस सदर ने पारिज किया जो सौंसो धन दोनों सदरों में पारिज हुआ जो नोटिफाई हो गया उसके समझ में भी कुछ नो कुछ कोशिश हो रही है कुछ लोग कह रहे है T.A.A. लाने की इतनी जल्दी क्या थी कुछ मानिये सदर्श्व ने ये कहा कि ये सरकार बेजभाव कर रही है ये सरकार हिंदू और मुस्लिम कर रही है कुछ ने कहा कि हम देश के टुकड़े करने चाहते हैं बहुत कुछ कहा गया और यहां से बहार बहुत कुछ बोला जाता है काल्पनिक भाई पादा करने के लिए पूरी शक्ति लगा दी रही है और वो लोग बोल रहा है जो देश के टुकड़े टुकड़े करने वालों के बगल में खड़े रह करके फोटू खिचवाते हैं दसकों से पाकिस्तान यही भाशा बोलता आया है पाकिस्तान यही बाते कर रहा है भारत के मुसल्मानों को भरकाने के लिए पाकिस्तान ने कोई कसर छोड़ी नहीं है भारत के मुसल्मानों को गुम्रा करने के लिए पाकिस्तान ने हर खेल खेले है हर रंग दिखाए है और अब उनकी बात चलती नहीं है पाकिस्तान की बात बड़ नहीं पा रही है तब जब मैं हरानू कि जिनको इंदुतान की जनता ने सत्ता के स्यासन ते घर भेच दिया वे आज उस काम को कर रहे हैं जो कभी ये देश सोच भी नहीं सकता हमें याद दिलाए जा रहा है कि क्वीट इंडिया का नारा देने वाले जहिन का नारा देने वाले हमारे मुस्लिम ही थे दिक्कत यही है कि कॉंग्रेस और उसकी नजर में ये लोग हमेशा हैं सिर्फ और सिर्फ मुस्लिम से हमारे लिए हमारी नजर में वो भारती है हिंदुस्तानी है मानिय अजर जी मेरा मेरा सौभागी रहा है कि लड़कपन में मेरा मेरा सौभागी रहा है कि लड़कपन में खान अब्दुल्कफार खान जी के चरन छुने का मुझे आउसर में आखा मैं अईसे अपना गर्वा मान खान मानिय देजी खान अब्दुल्कफार खान हो अस्वाक उल्ला खान हो बेगम हजरत महल हो बीर शहीद अबलूद हमी हो या पूर वराजपती सिमान एपीजे अब्दुल्कलाम हो सब के सब सब के सब हमारी नजर से भार किया है सदर का समय ज़्यादा लेने के लिए मैंने नाम कुछ कम बोले आप जोड़ देना ना जो भी ये नाम लिखवादे मेरे पासन में लिख देना मैंने नजर की कॉंग्रेस और उसके जैसे दलों ने जिस दिन भारत को भारत की नजर से देखना शुरू किया उसे अपनी गल्टी का एस्ताथ होगा होगा स्थर मैं कॉंग्रेस की और उनके एको सिस्टिम का भी बहुत आबारी हूँ कोणों ने सिटिजन्सिप एमेंडमेंट एक को लेकर के होहला मचाय रखा हुआ है अगर ये विरोध नहीं करते ये इतना होहला नहीं करते तो शायद उनका असली रूप देश को पता ही नहीं चलता हूँ ये इनका देश ने देश लिया है कि दल के लिए कौन है और देश के लिए कौन है और मैं चाहता हूँ जब चर्चान निकल पड़ी है तो बात दूर तक चली है मांदे अप्रजी प्रधान मंत्री बनने की इच्छा किसी की भी हो सकती हूँ और उसमें कुछ बुरा भी नहीं है लेकिन कीसी को प्रधान मंत्री बनना था इसलिए हिंदुस्तान के उपर एक लकीर खीची गई और देश का बटवारा कर दिया बटवारे के बाद जिस तरह पाकिस्तान में हिंदुओं, सीखों और अन्य अल्पसंख्यकों पर अच्याचार हुआ, जुल्म हुआ, जोर जबस्ति ही हुई उसकी कलपना तक नहीं की जासे हुए मैं कॉंग्रेस के साथियों से ज़रा पूछना चाहता हूँ क्या आपने कभी बुपेंद्र कुमार दक्ता का नाम सुना है। जादा, आप कॉंग्रेस में चलेगे? अरे, मम्ता दीदी बासर दूर रही है। कॉंग्रेस के लिए जानना बहुत जरूरी है। और जो यहां नहीं है, उनको भी जानना जरूरी है। बुपेंद्र कुमार दक्त एक समय में और इंडिया कॉंग्रेस कमिटी में थे। इसके सदश्य थे। स्वतंतरता संग्राम के दोरान, तेई साल उन्होंने जेल में बिताए थे। वो एक ऐसे महापुरुष थे हैं, जिन्होंने नयाए के लिए अठत्त दिन, 78 दे, जेल के अंदर दुखरताल की थी। और ये भी उनके नाम एक रेकॉर्ड है। विभाजन के बाद, भुपेंद्र कुमार दत्त पाकिस्तान में ही रुख गए थे। वहाँ के समिधान सभा के विश्धत से भी थे। जब समिधान का काम चली रहा था। अभी तो समिधान का काम चली रहा था। शुरुआत के दिन से। और उस समय बुपेंद्र कुमार दत ने उसी सम्विदान सभाने जो कहा था उसे आज मैं दोहराना चाहाँ क्योंकि जो लोग हम पर आरूप मड़ रहे हैं उनके लिए समझना बहुत जरूरी है बुपेंद्र कुमार दत ने कहा था, so far as this side of Pakistan is concerned, the minorities are practically liquefied, liquidated, practically liquidated. those of us who are here to live, represent near a core of people still left in East Bengal, live under a total sense of frustration. ये बुपेंद्र कुमार दत ने बटवारे के तुरंदबार वहां के सम्विधान सभा में ये दर्द र्यक्त किया था. ये हालती स्वसंत्रता के शुरूरात के दिनों से ही अलपसंख्यकों की, वहां के अलपसंख्यकों के थी. इसके बाद, इसके बाद, पाकिस्तान में स्थिटी इतनी खराब हो गई, बाद में उनका नीधन भी ये माँ भारती की गोद में हुआ. तब के पाकिस्तान में हैं, आपके लिए तो कुछ नहीं हुआ जी है, कुछ नहीं हुआ आपके लिए तो जामन है, आए तो आए, मरे तो मरे, यही है, यही आपकी सोच है, यही आपकी सोच है, नहीं है, पुरुष, मानियक जी, मानियक जी, सबके पाकिस्तान में, एक और बड़े स्वातंत्र से नानी रुख गए थे जोगिंदर नास मंदर वे समाज के बहुती पीडी सोसी कुछले हुए समाज का प्रतिनीजित्व करते थे उन्हें पाकिस्तान का पहला कानून मंत्री भी बनाया गया था 9 अक्टूबर 1950 अभी आजाजी के और बटवारे के दो तीन साल हुए से 9 अक्टूबर 1950 तो उन्होंने अपना इस्तिभा दे लिया था उनके इस्तिभा के एक परिग्राफ इस्तिभा में जो लिखा था उसको मैं कोड़ करना चाहता हूँ उन्होंने लिखा था I must say that this policy of driving out Hindus from Pakistan has succeeded completely in West Pakistan and is nearing completion in East Pakistan उन्होंने आगे कहा था Pakistan has not given the Muslim League entire satisfaction and a full sense of security they now want to get rid of the Hindu intelligentsia so that the political, economic and social life of Pakistan may not in any way influenced by them कि मंदल जी ने अपने इस्तिभे में लिखा था इन्हें भी आशिर कर बारत ही आना पड़ा और उनका निधन भी मा भारती की गोन में हुआ इतने दसकों के बाद भी पाकिस्तान की सोच नहीं बड़ली है वहाँ आज भी अलपसंख्यों को पर अत्याचार हो रहे है अभी अभी नानकाना साथ के साथ क्या हुआ वो सारे देश और दुनिया ने देखा है और ये ऐसाई नहीं है कि सिर्फ हिंदू और छिकों के साथ होता है और भी माइनोरिटी के साथ ऐसा ही जुल्म वहाँ होता है इसाईयों को भी ऐसी ही पिड़ा जेननी पड़ती है सदन के मैं चर्चार के दर्वान गांधी जी के कथन को लेकर कि भी बात कही गई है कहा गया कि सिये पर सरकार जो कह रही है वो गांधी जी की भावना नहीं थी खेर कॉंग्रेज जैसे डलो ने तो गांधी जी की बातों को तो दसकों पहले छोड़ दिया था पूरी तरह पोटेबल कोटीज अवेलेबल और हमने पचासों बार दे दिया है लेकिन मैं आपने तो गांधी जी को छोड़ दिया है और इसलिए मैं नदेश आपसे कोई अपेक्षा करता है लेकिन जिसके अधार पर कॉंग्रेज की रोजी रोटी चल रही है मैं आज उनकी बात करना चाहता 1950 में नहरू लियाकत समझोता हूँ बारत और पागिस्तान में रहने वाले माइनोरिटी की सुरक्षा को लेकर के ये समझोता हुआ समझोते का अधार पागिस्तान में धार्मिक अल्पसंग्ये को के साथ बेदभाव कुन व्यावार नहीं होगा पाकिस्तान में रहने वाले जो लोग है जिसमें जो धार्मी कल को संग्यागे जिसकी बात हम बोल रहे हैं उसके समन में नहरू और नियाकत के बीच में अग्रिमेंट हुआ था अब कॉंग्रेस को जवाब देना होगा नहरू जेसे इतने बड़े सेकुलर नहरू जेसे इतने बड़े महान विचारद इतने बड़े विजनरी और आपके लिए सब कुछ उन्होंने उस समय वहाँ की माइनौरिटी के बजाए सारे नागरी कैसा सब्दपरो क्यों नहीं किया अगर इतने ही महां से इतने ही उदार से तो को नहीं किया भाई कोई तो कारण होगा लेकिन इस सब्टे को आप कब तक जुठलाओगे भाईयो भेनो मानिय अद्दक जी और मानिय सदसेगन ये ये उसमय की बात है ये मैं उसमय की बात दता रहा हूं नहरू जी नहरू जी समझोते में पाकिस्तान की माइनोरिटी इस बात पर कैसे मान गए जरूर कुछ न कुछ बज़े होगी जो बात हम बता रहे हैं आज वही बात उस समय नहरू जी ने बताई थी मान यद्देगी नहरू जी ने माइनोरिटी सब्दक क्यों परहूप किया ये ये आप बोलेंगे नहीं कोगे आपको तकलीब है लेकिन नहरू जी खुद इसका जवाब देके गए मुझे मालो मैं आप उनको भी छोड़ दो गे जहां जरूद पड़े आपकी जवाब में छोड़ कर नहरू जी ने नहरू जी ने नहरू लिया कर समझोता साहिन होने के एक साल पहले एक साल पहले असम के तत्कानीन मुख्यमंतरी सिमान गोपिनाजी को एक पत्र लिखा था और गोपिनाज जी को पत्र में जो लिखा था उसमें कोड करना चाहता हूँ उन्होंने पत्र में लिखा था जो लोग हमके कहते हैं हम हिंदू मुस्लिम कर रहे हैं हम देश को बाट रहे हैं यह नहरु जी ने क्या कहा था यह ज़र याद रखना गोपिनाज जी जो असम के मुख्यमेंटरी से नेरू जी ने लिखा था आपको आपको हिंदू सर्रार्थियों और मुस्लिम इमिग्रेंट्स इसके बीच फर्क करना ही होगा और देश को इन सर्रार्थियों की जिम्मेदारी लेनी ही पड़ेगी उस समय असाम के मुख्यमेंटरी को उस समय के भारत के प्रधान मंतरी पंडित नेहरू जी ने लिखी हुई चिठी है नेहरू लिया का समझोते के बाद कुछ महिनों के भीतर ही नेहरू जी का इसी संसत के सोर पर पांच नवंबर 1950 उनका एक बयान है पांच नवंबर 1950 पांच नवंबर 1950 नेहरू जी ने कहा था इसमें कोई संदे नहीं है कि जो प्रभावित लोग भारत में सैटल होने के लिए आये हैं ये नागरिकताल मिलने के हकदार है और अगर इसके लिए कानून अनुकुल नहीं है तो कानून में बदलाओ किया जाना चाहिए पांच नवंबर 1950 1963 में 1963 में लोग सभा में इसी सदन में और इसी जगा से 1963 में कॉल एटेंशन मोशन हुआ उस समय प्रदान मंत्री नहरू तत्काल इन विदेश मंत्री के रुप में भी जिम्मेदारी संबाल रहे थे मोशन का जवाब देने के लिए विदेश राज मंत्री सिमान दिने सीजी जब बोल रहे थे तो आखिर में प्रदान मंत्री नहरू जी ने बीची में उन्हें टोकते हुए कहा था और उन्हें जो कहा था मैं कोट कहता हूँ पूर्भी पाकिस्तान में वहां की अथोरिटी हिंदुओं पर जबर्दस दबाव बना रही है यह पंडीजी का स्टिश्मा करते है पाकिस्तान के खाला को देखते हुए गांदी जी नहीं नेरु जी की भावना भी रही थी इतने सारे दस्तावेज है चिठिया है सेंडिंग कमिटी की रिपोर्ट है सभी इसी तरह के कानून की वकालत करते रहे हैं मैंने इस सबंद में सथो के आधार पर अब मैं अब मैं कॉंग्रेस के स्थास सुरुप से पूछना चाहता हूँ और उनकी इको सिस्टिम भी मेरे सवाल खंजेगी जो ये सारी बाते मैंने बताई क्या पंडित नहरु कॉमिनल थे मैं जड़ा जाना चाहता क्या पंडित नहरु हिंदू मुस्लिम में बेट किया करते थे क्या पंडित नहरु पंडित नहरु हिंदू राष्ट बनाना चाहते थे जो उन्होंने जो बाते कही क्या पंडित नहरु हिंदू राष्ट बनाना चाहते थे मानिय देग जी कॉंग्रेस की दिक्कत ये है वो बाते बनाती है जूटे वादे करती है और दसकों ताथ वो बादों को तालती रहती है आज हमारी सरकार अपने राश्ट निर्माताओं की भावनाओं पर चलते हुए फैसले ले रही है तो कॉंग्रेस को दिक्कत हो रही है और मैं फिर से स्पस्ट करना चाहता हूँ इस सदन के मात्यम से इस देश के चुछ तीस करोड नागरिकों को बड़ी जिम्मेवारी के साथ समिधान की मर्यादाओं को समझते हुए के कहना चाहता हूँ समिधान की जिम्मेवारियों को समझते हुए कहना चाहता हूँ समिधान के प्रतिसमर पर भाव से कहना चाहता हूँ देश के इस सुतीस करोड नागरिकों से कहना चाहता हूँ इस बिल से इस एक से हिंदुस्तान के किसी भी नागरिव पर किसी भी प्रकार का कोई प्रभाव होने वाला नहीं है चाहे वो हिंदु हो मुस्लिम हो सीखो हो इसाई हो किसी को नहीं होने वाला इससे भारत की माइनुरिटी को कोई नुक्सान होने वाला नहीं है फिर भी फिर भी जिन लोगों को देश की जंता ने नकार दिया है वो लोग बोर्ड में की राजनीटी करने के लिए ये खेल खेल रहे हैं और मैं जड़ा पूछना चाहता हूँ मैं कॉंग्रेस के लोगों से विछे सुख से पूछना चाहता हूँ जो माइनोरिटी के नाम पर माइनोरिटी के नाम पर अपनी राजनीटी लोटिया सेखते रहते हैं क्या पूंग्रेस को 84 के दिल्ली के दंगे याद है क्या माइनोरिटी के साथ क्या वो माइनोरिटी नहीं थी क्या आप उन लोगों के हमारे सीख बाईयों के गले में तायर बांच-बांच करके उनको जला दिया था इतना ही नहीं सीख दंगों के अरोपियों को जेल में पर बेजने का काम आपको ने किया नहीं इतना ही नहीं आप जिन पर आरोप लगे हुए है तीख दंगों को बढ़काने के जिन पर आरोप लगे है उनको आज मुख्षमंत्री बदा देते हो तीख दंगों को आरोपियों को सजा दिलाने में ओन हमारी विद्वा मासाओं को तीन तीन बसकत नाए के लिए इंतजार करना पड़ा क्या वो माइनोरिटी नहीं थी क्या माइनोरिटी के लिए दोतों सवाजों होंगे क्या यही अपते तरीके होंगे मानिय अदजी कॉंग्रेस पर्टी जिसने इतने सानों तक देश में राज किया आज वो देश का दुर्भाग्य है कि जिसके पास एक जिम्मेवार विपश्के रूप में देश को अपेख्षायती वो आज जलत रास्ते पर चल पड़े हैं यह रास्ता आपको भी मुसिबत पैड़ा करने वाला है देश को भी संकट में डालने वाला है और यह शेटावन मैं इसले दे रहा हूँ हम सब को देश की चिंता होनी चाहिए देश के उजवर भविश की चिंता होरी चाहिए आप सोचिए अगर राजस्तान की विधान सबा कोई निर्णे करे कोई ववसा खड़ी करे और राजस्तान में कोई मानने को त्यार नहों जलते जुलूस निकाले इंसा करे आज जनी लगाए आपकी सरकार है क्या सिटी बनेगी मदब देश आप वहाँ बैठे हैं मदब देश की विधान सबा कोई निर्णे करे और वहाँ की जनता उसके ख़लाब इसी प्रकार से निकल पड़े क्या देश ऐसे चल सकता है क्या क्या एनार्गी का रास्ता और इसलिए आपने बहुत कुछ दिया है आपने इतना गलस किया है इसलिए तो वहाँ बैठना पड़ा है कि आपके कारणामों का ही परणाम है कि जनता ने आपको मार बिठाया और इसलिए लोग सांत्रिक तरीके से देश में हर रेक को अपनी बात दताने का हाथ है लेकिन जूत और अप्वाएं सला करके लोगों को गुम रहा करके हम कोई देश का भ़ला नहीं कर पाएंगे और इसलिए मैं आज समिधान की बाते करने वालों को विशे सुप से आगरे करता हूँ आईए समिधान को सम्मान करें आईए मिल बैट करके देश कलाएं आईए देश को आगे ले जाएं फाइल ट्रिलियन डॉलर एकोनोमी के लिए एक संकल्प लेकर के हम चलें आईए देश के पंदरा करोर परिवार जीन को पीने का सुद्द जल नहीं मिल रहा है वो पहुँचाने का संकल्प करें आईए देश के हर गरीब को पक्का धर लेने के काम को हम मिल करके के आगे बढ़ें ताकि उनको पक्का धर मिलें आईए देश के किसान हो, मचवारे हो पसुपालग हो उनकी आए बढ़ाने के लिए हम कामों को सबलता पुर्वक आगे बढ़ाईए आए हर पंचाय को broadband connectivity दे आएए एक भारत स्वेश भारत बनाने का संकल पर ले करके हम आगे बढ़े मान्य दग्जी भारत के उजवल भविश्च के लिए हम मिल बैठ करके आगे चले इसी एक भावना के साथ मैं मान्य राश् आपका भी मैं भी जयदा आभार बेटा करता हूं मैं सबी सदशों के एक साथ मजदान के लिए रखूँगा प्रश्णि है कि मान्य दग्जी दारा प्रस्दूत किये गए संचोदन सुगत किये जाए मेरे विचार में निंडे नावालों के पक्षम हुआ अब मैं राष्टपती के अभी भाशन पर धन्यवाद परस्ताओं के लिए मद्दान के रफूँआ प्लस्ते एकây राष्टपती की सेवा में निम्ड की शब्दों में एक समावेदन प्रस्तूत किया जाए इस सत्र से समावेद लोगसभा के सद्रश राष्टपती के उस अभी बाशन के लिए जो उनोंने 31 जनवरी 2020 को एक साथ समवेद संसत्र की दोनों सभाओं के समख्ष देने की किरपा किये उनके अत्यनत आवारी हैं जो सद्रश इसके पक्ष में हा के हैं जो सद्रश इवरोज में ना के हैं